नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। पूर्व सीएम ashok gehlot और sachin pilot दिल्ली में हैं, सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है। अब दिल्ली में क्या खिचड़ी एक बार फिर से कांग्रेस के भीतर पक रही है, यह आपको बताएंगे। इसके अलावा आचार संहिता को लेकर राजस्थान में आचार संहिता के उल्लंघन को लेकर घमासान मचा हुआ है और यह घमासान फिर एक बार सियासी घमासान ही है। आखिर इस सियासी घमासान की वजह क्या है और इस सियासी घमासान में किसको झटका लग सकता है, यह भी आपको इस INSIDE STORY में बताने वाले हैं। सबसे पहले बात कांग्रेस की। दरअसल सूत्रों ने यह जानकारी दी है कि पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot और sachin pilot दिल्ली में हैं। अब दिल्ली में होने के पीछे ये कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या आलाकमान से या बड़े नेताओं से एक बार फिर इन दोनों राजस्थान के कांग्रेस के बड़े नेताओं की मुलाकात होगी, क्या किसी तरह की कोई बैठक होगी और बैठक में किन मामलों पर फैसले लिए जाएंगे। क्या संगठनात्मक तौर पर राजस्थान में किसी तरह के बदलाव के संकेत मिल रहे हैं या फिर चूंकि 19 जनवरी से राजस्थान विधानसभा का सत्र शुरू होना है तो उससे पहले नेता विपक्ष पर भी फैसला कांग्रेस पार्टी को करना है। तो सवाल यही है, क्या नेता विपक्ष के नाम को लेकर मंथन दिल्ली में अभी चल रहा है और इसको लेकर अभी तक कांग्रेस के भीतर जो पेंच फंसा हुआ है वो पेंच सुलझ नहीं पाया है। दरअसल आपको बता दें, नेता विपक्ष को लेकर कई तरह की बातें चल रही है, कई नाम सामने हैं। महेंद्रजीत सिंह मालवीय हैं, इसके अलावा कई और नेता, हरीश चौधरी का जिक्र हो रहा है, लेकिन आपको बता दें कि इन सब में सबसे प्रबल दावेदारी हरीश चौधरी के नाम को लेकर जताई जा रही है। ये भीतर खाने इस तरह की चर्चा है और सूत्रों के हवाले से यह जानकारी मिल रही है कि नेता विपक्ष के नाम पर हरीश चौधरी के नाम पर लगभग सहमति बनाई जा चुकी है, लेकिन अंतिम मुहर जो है वो शीर्ष नेतृत्व ही लगाएगा, कांग्रेस का आलाकमान ही लगाएगा। तो एक बार फिर जब पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot और sachin pilot दिल्ली पहुंचे हैं तो दिल्ली दरबार से क्या पूर्व, माफ कीजिएगा, दिल्ली दरबार से क्या नेता विपक्ष के ही नाम पर मुहर लगवाकर ये दोनों नेता जो हैं वो लौटने वाले हैं, यह आने वाले समय में साफ होगा। लेकिन स्थिति यही है कि नेता विपक्ष पर पुरजोर तरीके से मंथन कांग्रेस पार्टी के भीतर चल रहा है। लेकिन देखना यह भी होगा क्या किसी तरह का कोई बदलाव का संकेत संगठनात्मक तौर पर, क्या प्रदेश अध्यक्ष में फेरबदल या संगठनात्मक कोई और नियुक्तियां, क्या इसका संकेत लेकर भी sachin pilot और ashok gehlot वापस राजस्थान लौटेंगे क्या? खैर, अब आते हैं आचार संहिता के उल्लंघन पर मचे सियासी घमासान पर।
पांच जनवरी को श्रीकरणपुर सीट पर चुनाव होना है, चूंकि यहां पर विधानसभा का चुनाव टाल दिया गया था जब प्रत्याशी गुरप्रीत सिंह कुन्नर की मौत के बाद, उनके निधन के बाद यह चुनाव टला, तो उसके बाद इसकी तारीख पांच जनवरी तय की गई। अब यहां पर बीजेपी थोड़ी स्थिति बदली है, बीजेपी अब सरकार में आ चुकी है और बीजेपी ने श्रीकरणपुर सीट से सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को प्रत्याशी घोषित किया। प्रत्याशी तो घोषित कर दिया, लेकिन कैबिनेट एक्सपेंशन में राज्य मंत्री का दर्जा भी सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को दे दिया गया। यानी चुनाव लड़ने से पहले ही, चुनाव लड़कर जीतने से पहले ही वो राजस्थान में मंत्री बन गए हैं, यह स्थिति है। अब कांग्रेस पार्टी इस पर हल्ला बोल रही है, कांग्रेस पार्टी नाराज है। वो ये कह रही है कि इस तरह का काम करके, इस तरह का फैसला लेकर बीजेपी ने आचार संहिता का उल्लंघन किया है और नियम विरुद्ध यह नियुक्ति की गई है। असंवैधानिक तरीके से सुरेंद्र पाल सिंह को मंत्री बनाया गया है। अब देखिए, नियमों को लेकर भी कंफ्लिक्ट नजर आ रहा है। कांग्रेस पार्टी इस पूरे मामले को और इस पूरे मामले को लेकर आचार संहिता के नियम का हवाला दे रही है। वो ये कह रही है कि आचार संहिता के मुताबिक इस तरह की कोई भी नियुक्ति सरकार नहीं कर सकती है जो कि चुनाव को प्रभावित कर सके या चुनाव क्षेत्र में किसी प्रत्याशी को मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया जा सकता। इस तरह की चर्चाएं कर रही है और इस तरह की बातें कर रही है। दूसरी तरफ बीजेपी का यह कहना है कि संविधान के आर्टिकल एक सौ चौंसठ ऑब्लिक चार के मुताबिक यह मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है कि छह किसी भी व्यक्ति को वो अपने मंत्रिमंडल में शामिल कर सकते हैं और कोई भी व्यक्ति छह महीने तक बिना किसी सदन का हिस्सा होते हुए छह महीने तक वो पद पर बने रह सकता है और मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है। एक तरफ मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार जो नियम एक सौ चौंसठ ऑब्लिक चार संविधान के आर्टिकल से आता है, तो दूसरी तरफ आचार संहिता का कानून जो ये कहता है कि ऐसा कोई भी नियुक्ति सरकार नहीं कर सकती जो चुनावों को प्रभावित करे। अब इन्हीं के बीच एक कॉन्ट्रडिक्शन की स्थिति बनती है, या यूं भी कह सकते हैं कि जो इन दोनों नियमों के बीच एक पतली सी कह सकते हैं कि दरार दिखी, उसी के बीच से बीजेपी ने दांव चलते हुए बड़ा खेल आने वाले चुनाव को लेकर श्रीकरणपुर सीट पर कर दिया है। हालांकि अगर नियमों के मुताबिक देखें तो बीजेपी की तरफ से, या यूं कहें कि जो संविधान को जानते हैं और नियम कायदे कानूनों को जानते हैं, उनका कहना है कि संविधान, माफ कीजिएगा, आचार संहिता का जो नियम है कि कोई भी ऐसी नियुक्ति जो चुनाव को प्रभावित करे वो नहीं की जा सकती, ये बात सच है। लेकिन इसकी परिभाषा कैसे तय होगी कि मंत्री बनाया जाना किसी प्रत्याशी को किसी चुनाव को प्रभावित करता है। अब यहां पर पूरा खेल इंटरप्रिटेशन का है कि कानून की इंटरप्रिटेशन किस तरीके से होगी और इसका फैसला कौन करेगा। हालांकि इसकी शिकायत चुनाव आयोग से गोविंद सिंह डोटासरा ने की है, लेकिन चुनाव आयोग कानून इस पर क्या फैसला लेगा, इस पूरी स्थिति को समझते हुए क्या फैसला देगा, यह आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इंटरप्रिटेशन के का खेल है। समझने की बात यह है कि यह कैसे तय किया जाएगा कि किसी व्यक्ति को मंत्री बनाया जाना है, चुनाव क्षेत्र में प्रत्याशी को मंत्री बनाया जाना चुनाव को प्रभावित कर सकता है। इसके पीछे का तर्क एक यह भी है, क्योंकि अब पूर्व की सरकार में जब चुनावों से पहले सरकार कांग्रेस की थी तो सत्रह मंत्री चुनाव हार गए। अगर यह तर्क दिया जाए कि किसी व्यक्ति को मंत्री बनाए जाने से चुनाव प्रभावित होता है तो आखिर यह भी सवाल उठेगा कि सत्रह मंत्री चुनाव कैसे हार गए। कई चीजें हैं। उससे पहले बीजेपी की सरकार में भी इससे ज्यादा संख्या में मंत्रियों की हार हुई थी और राजस्थान में तो राजस्थान में तो एक ट्रेंड रहा है, काफी लंबे समय से चुनावी ट्रेंड ये रहा है कि बड़े-बड़े कद्दावर मंत्री अपनी सीट नहीं बचा पाते, चुनाव हार जाते हैं। अब इस तरह के ट्रेंड के बीच में यह तर्क और यह इंटरप्रिटेशन कि किसी किसी व्यक्ति को या प्रत्याशी को मंत्री बनाए जाने से चुनाव प्रभावित हो सकता है, यह इंटरप्रिटेशन अब चुनाव आयोग को अपने विशेषाधिकार के अंतर्गत करना है और उनका निर्णय क्या होगा इस पर भी हमारी नजरें टिकी रहेंगी। अब कांग्रेस इस पर हल्ला बोल रही है और बीजेपी अपने अपने तर्क रख रही है, अपने दावे कर रही है, लेकिन इन सब के बीच आने वाले समय में श्री करणपुर सीट का जो चुनाव है वो काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। बीजेपी सीट पर भी जीत का दावा कर रही है तो कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि बीजेपी ने यहां पर डर्टी पॉलिटिक्स की है। हालांकि इन सब के बीच सबसे बड़ा सवाल यह भी है कि अगर कानूनों के इंटरप्रिटेशन को मद्देनजर रखकर यह देखा जाए कि वाकई क्या ये चुनाव को प्रभावित करेगी स्थिति, तो इसमें कहीं ना कहीं कानूनों के जानकार या पॉलिटिकल एक्सपर्ट भी कहते हैं कि देखिए, कानून के दायरे में रहकर तो बीजेपी ने सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को मंत्री बना दिया है और यह मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है, लेकिन कहीं ना कहीं राजनीतिक नैतिकता राजनीतिक नैतिकता के दायरे में यह फैसला सटीक नहीं बैठता है। तो एक तरफ मोरल कंपस है, दूसरी तरफ नियम, कायदे, कानून। अब चुनाव आयोग इस पर क्या फैसला लेगा यह भी आने वाले समय में आपको बताएंगे। आज इस INSIDE STORY में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप भी इस मामले पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। कमेंट के जरिए आप अपनी बात, सुझाव, राय या सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। राजस्थान से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप सब्सक्राइब जरूर करें। TV9 Rajasthan. नमस्कार।